पहला क्वेशन है इसमें कि 9-11 की घटना क्या थी? 9-11 मेंटा 11 सितंबर सन 2001 में अब अमेरिका में हमारे हैं पहले तारीक लिखते हैं फिर महीना लिखते हैं फिर सार लिखते हैं लेकिन अमेरिका में क्या है? पहले महीना लिखते हैं फिर तारीक लिखते हैं और फिर सार निए अरब देशों के बिबिन अपरण करता यानि कि जो आतंक वाली थे उन्होंने क्या किया उडान जैसे ही अमेरिका की जो है चार हवायजा जो है उडान भरी उन्होंने उन्हें क्या कर लिया। कबजा कर लिया अब उने क्या कि वह इन विमानों को अमेरिका की महत्तुकून इमारते यानि कि उन बिल्डिंग्स के सामने लेगे गए सीद में जो मुख्य ती जैसे जहां कारोबार चलता है जो सबसे जादा मुख्य चीजे होती है उन विमारतों के सामने उड़ा कर ले के उत्री और दक्षणी विल्डिंग से तकराया तीसरा विमान वर्जीनिया इस्तित पेंटागन से टकराया पेंटागन में बेटा अमेरिकी रक्षा मुख्याल है रक्षा विवाग का जो मुख्याल है उनका पेंटागन तीसरा विमान जो है पेंटागन में गिरा अब च अंग्रिस के भवन से लेकिन वो क्या हो गया उसको वो कहीं जो है इससे पहले ही एक खेत में जा गिना ठीक तो इस हमले को ही जो है सबसे बड़ा हमला था तो इसी के जबाब में जो है अमेरिका ने आतंकबाद के विरुत बहुत कड़ी कतम उठाए उन्होंने आतंकबाद के खिलाब 202 युद्ध में जो है अमेरिका ने और यह अभियान जो है सभी के खिलाब चलाया गया जिन पे जो है अमेरिका को सक्ता नाइन इलेवन की जो गटना थी उसका जो सक्ता उसको जो है उसको जो है उसको जो है सब खिलाब में अमेरिका ने सक्तकारवाई की इसमें जो है पुख्य निसाना जो है अफगानिस्तान क अल-काइदा और तालिवान सासं दो आतंग की संग ठंधिते अल-काइदा और तालिवान उसको सबसे मुख्याryажи और विविधिन और तालिवान की तो अमेरिका ने जल्दी जए उसको खतम कर दिया लेकिन अल-काइदा के अबसेस आज भी जो है सक रिया है ठीक है बीटा तो इस तरह से नौ-ग्यारा की घटना के विरूद में अमेरिका ने पूरा विस्व यापी अभियान चलाया कई सारी किरबदारियां हुई और जिन लोग फानो 14 की घटना के बाद दूसरा क्विशन है भाशत की परतिक्रिया क्या थी भाषत लगा हंच गेंगंता कि जो कई सारे जो वह जो है रहाल में इस अतंक बाद के खिलाब अभियान में अमेरिका का सथ देगा तो इस तरह से जो है अमेरिका ने उसामा मिल लादेन को जो अलकाइदा का जो पकड़ने के लिए कारवाई की भारत ने भी जो अमेरिका का साथ दिया मतलब आतंक बात के खिलाब भारत की जो प्रदान मंत्री श्री अटल्वियारी वाजबेजी ने लौ-ग्यारा के हमने की जो है कथोर सब्दों में निंदा की और कहा की बारत जो है आतंक बात के मुद्दे पे हमें साथ देगा हिक है वेटवियान प्रीशन इंफनाईट रीजिच का संबन्ध है में बेटा मिसाहिल हम ने का ये सेचे से ऐंडेूरिंक आपरेशन एंडक प्रीडम हमले से संबंदीत है और इस प्रथमध्य को झेटरीफ़ युद्धन continental लुब विडिलों को बनाने के क्या उत्धिस है ? मतला जो छेत्रिय संगठन एक छेत्र में बनाते हैं कि गई जैसे दक्षण यज के देश हैं उन्होंने इता शेयान नामत शंगठन बनाया जितनी वी दक्षण येसी हम आदिय के देश थे साउथ दक्षेश ठीक है उसके लगबग सभी सारी समस्या एक जिसे उती है पिछड़े हैं गरीब हैं एक जैसी कंडिशन है सब किस तरह से जो हो आपसी सयोग के लिए जो हो चेत्रे संगटनों का निर्मान करते हैं ताकि एक दूसरे की मदद कर सके और एक दूसरे के जीवनस्तर को मुचा उठा सके अब हैं आर्थिक सामाजिक और संस्कृतिक विकास के लिए अब जब सब की समस्याइं जैसी होती हैं लगवक्त संस्कृति भी मेल खाती है तो इन सब की के विकास के लिए जो है चेत्रे संगटनों को बनाना जरूरी होता है फिर है आत्म निर्वरता अब जो चेत्रे संगटन है वो सोचते हैं कि जो हमारा संगटन है कि हम इ इतनी आत्मनिर्वर हो जायें कि हमें बाहर के देशों की बदत ही आव सकता ना पड़ी। तो आत्मनिर्वर मतनाब एक सहयूग से जो हम आत्मनिर्वरता को प्राप्त कर सकते हैं. ठीक है फेटा फिर है एक सहयूग से अपसी सहयं के माध्यम से दूर करना, अन्य देशों के साथ सहयोग की भावना का दिकास करना ठीक यह हो गया चेत्रिय संगटनों को बनाने के उद्धिस यह अब है वेटा एक दुरुभीय विश्व से आप क्या समझते हैं एक दुरुभ दुरुभ का मतलब होता है पूर अब दुरुभीय विवस्ता थी जब इस संसार में जो है इस विश्व की सक्टी दो भागों में बटी थी का अमेरिका और सोवियत संग दो दुरुभ हो गए थे दो महा सक्टिया हो गई थी तो विश्व की राजनीती क्या हो गई दो भागों में बट गई जो विश्व की राजनीती का जो है दो का तर्दवा था एक सुवियत संग और एक अमेरिका तो दो भागों में बटी भी थी लेकिन जब अब दोनों का प्रभाव था पिस्व राजनीति तो अब जब 1991 में सुवियत संग का फिकटन हो गया तो उसके बाद क्या हुआ कि अमेरिका का जो है प्रभाव बचे अब दो धुरूब थे सु जो है किसी एक देश का ही परभुत्व हो जैसे आजकल किसका है अमेरिका का परभुत्व है और विश्व राजनीति के ज्यादा तर निर्णे उसी की इच्छा से लिए जाएं तो इसको जो है एक दुरुभी विस्व विवस्था कहते हैं क्योंकि आज कल जो हर जग अमेरिका का अस्तक्षेप है उसी के इच्छा से जो है निरने लिए जाते हैं तो यह है याने कि जिसमें जो है एक ही देशका प्रभाव और राजनितिक बिस्विस्व के ज्यादा धर निर्णे उसी की इच्छा से लिये गदो An जाता ह Bir Don भौगोलिक निकटता का छेत्रिय संगठनों पर क्या प्रभा हो परता है अब छेत्रिय संगठन जो है इन पर भौगोलिक निकटता का क्या प्रभा हो है अब देखे बेटा कि भौगोलिक निकटता के कारण जो है उन जो एक छेत्र है मैंने पहले ही बता दिया कि जैसे दक्षण यहीं देश हैं तो उनकी एक जैसी समस्या हैं एक जलवाई हो तो उस चेत्र की अनेक समस्या हैं जो हैं एक समान होती है लगवक दर्म प्रीति रिवाज भासाएं तो जिस कारण क्या होता है कि उन चेत्रों को जो है संगटन की नि समस्या है एक जैसे परिस्तिति यह धर्म रिति रिवाज और भासा लगवक एक समान होती है जिस कारण जो है चेत्री संगटनों को निर्मान में सायता प्राप्त होती है और आपसी सहयोग की भावना भी उत्वन होती है अब हैं आसियान विजन 2020 यानि कि आसियान का जो लक दूए तो आसियान विजन 2020 की बातें इसमें जो है आसियान की एक scree philanthropy भूमिका की पर Mehto पुन बनाने के लिए भी परियास किये जाएंगे और होगे भी फिर हनोई कार्य योजना के तहट छेत्रिय आर्थिक एकी करण व्यापारी करण उदारी करण तथा वित्तिय सहयोग के लिए विविन उपाय करना ठीक है मेटा फिर है तीसरा आसियान विजन 2020 के तहट एक आसि अर्थिक समुदाय का निर्मान किया जाएगा और एक आसियान स्हामाजिक एवं सांस्कृतिक समुदाय का निर्मान दरने की बात रखी गई है मतलब यह चीजें जो है उनी है 2020 आसियान तक निजन की ठीक है मिटा अब है यूरोपिया संग को क्या चीजें एक प्रभावी स सबसे पहले इनका अपना जंडा है अपना अपना दिवस है और अपनी मुद्रा है जैसे यूरो मुद्रा का परचलन आपने तो अजार दो में यूरो सुरू हुए तो एक एक मुद्रा एक जंडा एक गान है इनका तो यह इन चीज को जो है क्या करती है एक सुद्रिष्ट बनाती है फिर यूरोपिया संग का विश्व राज नीती में जो है बहुत अदिक महत्तो है क्योंकि विश्व की सम्रिद्द साली अर्थ व्योसता है यह इतनी वीश्वे दे मियर्च्छा परिशत के स्थाई सदस्य भी है और इन पास अपने परमान हतियार भी है और विश्व की सब्दूसरी बड़ी सेना यूरोपीय संग के पास है पहने का मतलब है कि यूरोपीय संग जो हैं, बहुती संवरित्र सालित बेसों का एक संगठन है इसका एक अपना जणडा है अपना एक गान है अपना इस्थापना दिवस और अपनी एक गुथरा है ठीक जो इस संगठन को प्रभावी बनाती है अब लास्ट क्विशन है वेटा कि मुलकों की सांती और संवरिद्धी छेत्रिय संवरिद्धी चेत्रिय संवरिद्धनों को बनाने और मजबूत करने पर टिकी है इस कथन की पुष्टि कीजिए यानि कि जितने भी देश हैं उनकी सांती और संवरिद्धी चेत्रिय संवरिद्धनों को बनाने और मजबूत करने पर टिकी है यानि कि चेत्रिय संवरिद्धनी उन सबको मजबूत बनाता है वो कौन-कौन से कारण है तो कहने का मत eigen है कि, जब भी मनुस्षय को अपना जीवन अगर बनाना है तो इसमें जो है जई 2.7 लूनी बहुत ज़रूरी है, ताकि मनुस्षय का सर्वांगिन विकास हो सके इसके साथ साथ विश्व का आर्थिक विकास भी होना बहुत जरूरी है और इन दोनों छेत्रों को चाहे आर्थिक विकास है चाहे सामाजिक विकास है यानि कि सरवांगिन विकास के लिए जो है एक आर्थिक वियोस्ता में मजबूत होनी चाहे आर्थिक विकास भी होना चाह और इन चीजों को जो है कैसे पूरा किया जा सकता है एक छेत्रिय संगठन बना करके इनको हम पूरा कर सकते हैं इसलिए जो है पिश्ट्व सांती और समरिद्धी के लिए छेत्रिक आर्थिक संगठन अवस्या है जरूरी है और परतेक महाद्वीब में लगवग सभी जगा आ अपना आर्थिक और सामाजिक विकास किया जा सके ठीक है और यह संगठन क्या करते हैं इन संगठन जो है अपने जितने भी सतस्य देश हैं उनको आर्थिक विकास में बढ़ावा देते हैं और इन्हें जुद्ध से भी दूर रखते हैं अगर जैसे टकराओ की स्थिति भी जाती है तो उसको बादचीत के माध्यम से सुल जा देते हैं तो इससे क्या होता है विश्व में सांती बनी रहती है ठीक है बेटा